इसके पहले आपनी एक वीडियो देखिए सेम वीडियो आप बनाना चाहते हो आप थनल पर देखके इस पे क्लिके होगे क्योंकि आपको मुझे पता है ऐसी वीडियो पनाना नहीं आता और आप सीखना चाहते हो तो मैं आपको बता दूँगा आज की वीडियो में इसी को जानेंगे इसी टॉपिक में बात करने वादा हूँ तो आपके लिए इसके लिए आपको एक एप चाहिए जिसका नाम है आपको सामने दीखे भी रहा होगा वीटा एप इस एप को चाहिए जो मैं इसको मूब कर रहा हूँ वीटा एप कैसे मिलेगा प्ले स्टोर पे आपको जाना है प्ले स्टोर पे आपको जाना है यहाँ पे सर्च करना है वीटा जैसे आपने सेर्च किया Vita तो first page पर आपको आजाएगा Vita फिलाल मैंने open का option आ रहा है क्योंकि मैंने install कर रखा है तो आपको भी install कर लेना है and back जाते हैं आप यहाँ पर आते हैं अपने जो भी काम को उसको करते हैं आपको open करना है Vita app आपका चार समयना लेते हुए तो मैंने एक project कर रखाता है तो आपको सिखाते हैं new project यहाँ पर आपको जैसे आप बीटा आपको install करोगे इसका interface बहुत simple है आपको new project पर क्लिक करना है ठीक है कैसे आपने new project पर क्लिक किया अब यहाँ पर आ जाओगे मैं कोई साइक वीडियो उठा लेता हूँ simple सी वीडियो उठाओंगा यह देखिए आपर बगवान स्री राम का वीडियो उठा लेते हैं अब आज को मैं बंद कर देता हूँ हो सकता है copyright आ सकता है ठीक है इसको मैं बैक करता हूँ एड इस वीडियो को मैं यहां पर Import कर दिया हो ठीक है अब इंपोर्ड करने के बाद इसको मैं कैसे use करूँगा ठीक है आपको simply मैंने क्या बता है मैं आप को बताने वाला हूँ तो simply आपको यहां पर इसे स्कॉल करोगे यहां पर इफेक्ट का ओफ्षन आ रहा है नीचे तो आपको यहां पर नीचे एफेक्ट पर क्लिक करना है फिर इसे एफेक्ट पर क्लिक करना है उसके बाद आपको यहां पर स्कॉल कर देना है यहां पर आपको एक ओफ्षन यहां पर अपने इसाप से अर्जेस्ट कर लेना तेकिन सब कुछ मैंने नौर्मल कर दिया है कोई दिक्कत नहीं आपर फिल्ट्रेशन भी काफी अच्छा है आपके यहां पर ओके कर देना आप जितने साइड में जिसे आपने वीडियो देखा होगा तो इस्टार्टिंग में मैं ब्लैरिंग रखूंगा बस स्टार्टिंग में मुझे हलका से ब्लैरिंग चाहिए तो मैं वीडियो अन करतेता हूं बस मुझे इतना ही ब्लैरिंग चाहिए हलका से और ले लेते हैं ठीक है हलका से बस मुझे अब नहीं चाहिए ब्लैरिंग मेरा इतना ब्लैरिंग सही ह मैं इतना मेरा blurring सही है यहाँ पे बस perfect आपको जितना आप रखना चाहते हो इतना blurring आप रख सकते हो ठीक है तो blurring के problem नहीं है अब आपको simply कुछ नहीं करना है यहाँ पे आप अलग से कुछ effect लगाना चाहते हो simply effect प्लिक करो को यहाँ पर motion कभी effect है कोई सभी एक effect मैं simply एक effect लेलिया ठीक छ उपने करना है यहाँ पर देख सकते हो जो आपको इस वीडियो में मैंने आपको खाले blurring सिखाया है अगर आपको proper पूरा वीडियो चाहिए तो हमें comment box में बता देना मैं आप उस पे proper वीडियो बना दूँगा कई से editing होती है कैसे क्या होता है मैंने आपको blurring वीडियो बनाया है आप चैनल को subscribe कर लेना अगर आपको interesting वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को like कर देना एक प्यार सा comment आपको drop कर देना है टेक है ऐसे interesting वीडियो चाहते हो तो इस future में चैनल को subscribe ज़लो करना बल आइकन को आण कर लेना जिससे हमाई नहीं या नहीं अपडेट आपको सबसे पहले मिले तौस्तो thank you so much